दोस्तों कुछ दिन पहले मैंने वीडियो बना के आपको बताया था Infinite Painter Application के अपडेट के बारे में जो कि मुझे मिला है लेकिन बहुत सारे लोगों ने कहा कि Sir हमें मिला ही नहीं है आपको कैसे मिला तो उनके लिए बता दू वो अपडेट जो था वो एक बीटा अपडेट था जो कि मुझे मिला है और मैं खुद एक बीटा टेस्टर हूँ अब जिनको पता नहीं है बीटा टेस्टर होता क्या है उनके लिए बता दू बीटा प्रोग्राम होता है जिससे कि आपको जॉइन करना पड़ता है Google Play Store के जरीए आप जॉइन कर सकते हैं exactly आप जिस अप्लिकेशन को बारबार यूज करते हो कभी अपने डिवाइस से हटाते हैं वो उस वोजय कर सकते हो 15 फाइदा क्या है मैंने अब इसका फाइदा किया है मैं आपको बता दू जब नए वर्जान के उपर काम करती है एक ही आप्लिकेशन का तो कुछ शुनिंद को या फिर आप़ या लोग की बीटा TEESTER को अप्लिकेशन प्रोवाइड करती है और उनसे सुज़ाव मंगती है application के बारे में अप्लिकेशन के वारे में उनको requirement होती है, तो वो company को आप provide कर सकते हो, यही होता है beta tester program, company उन्ही customers को यह देती है, जिन्होंने beta program join किया हुआ है, और वो beta program भी company ऐसे लोगों को provide करती है, जो कि हमेशा उस application के उपर काम करती है, तो यही होता है beta program, अब उसके तहत मुझे वो application मिला है, उसमें कुछ bugs भी ह मैंने report भी की है, और कुछ नए improvements के बारे में भी बताया है, देखते हैं अगले version में company क्या उसको भी add करती है, या फिर वो bugs fix करती है, जो भी है आगे video बनाके मैं आप लोग को बताने की ज़रूर कोशिश कूँगा, फिलहाल जिनको update नहीं मिला है, वो old version ही use करते रहे, अब stable update आ जाएगा, तब मैं आपको सबको बता दूँगा, कि हाँ infinite painter का update आ गया है, तो आप इसे आराम से install कर सकते हैं, तो बज़ दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, आगे बहुत सारे वीडियो हमारे लिए आने वाले हैं, उसकी लिए चैनल को सब्सक्राइब की कीजिए, साथ में बेल आगें दबा के ओल पर क्लिक कीजिए, ताकि जब भी नई वीडियो आएगी, नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले आपकी मोबाइल पर मिलती जाएगी.